बढ़िए बढ़िए, एक का पद।
हालेलुया। तो वचन में लिखा है इस तरह एक के पंद्रह, मरकुस एक के पंद्रह में कि समय पूरा हुआ है और परमेश्वर का राज निकट आ गया है, मन फिराओ और सुसमाचार पर विश्वास करो। हालेलुया, हालेलुया। तो इस वचन से हम देखेंगे कि प्रभु यीशु मसीह इस वचन के द्वारा अपने लोगों से और अपने चेले लोगों से बातें किया, लेकिन यहाँ पर वो चेले लोग नहीं, यहाँ पर हम सब उस वचन के सुन रहे हैं और हम सब हैं वहाँ पर। हालेलुया। तो प्रभु यीशु मसीह ने जैसे बोला कि आ, समय पूरा हुआ है और परमेश्वर के राज निकट आ गया है, मन फिराओ और सुसमाचार पर विश्वास करो। हालेलुया। तो आज इस वचन के द्वारा परमेश्वर हम सबको आशीष दे और प्रभु यीशु मसीह इस वचन के द्वारा आज हम सबसे और सुनने वालों से ये वचन हम सबसे बातें कर रहा है कि मन फिराओ, समय पूरा हो चुका है, मन फिराओ और पश्चाताप करो और लौट आओ, क्योंकि परमेश्वर का राज निकट आ गया है। हालेलुया। तो आज हमें मन फिराना है, पूरे दिल से, पूरे रीत से मन फिराना है और परमेश्वर के सुसमाचार जो वचन है, ये वचन ये जो नहीं मानते हैं उनके लिए आम है, लेकिन हम सब के लिए ये वचन हमारे कीमती है, क्योंकि ये परमेश्वर का वचन हमारे पाँव के लिए उजियाला है। हालेलुया। तो हम इस वचन पर आज मनन करेंगे और ध्यान करेंगे, क्योंकि परमेश्वर इस वचन के द्वारा हम सबसे बातें कर रहा है। हालेलुया। क्योंकि जो वचन को समझता है, वचन ही परमेश्वर है, और वचन जिसके साथ है, पर जो वचन पर ध्यान करता है, परमेश्वर उससे बातें करता है। तो आज वचन ही हम सबसे बातें कर रहा है, प्रभु का वचन, और प्रभु यीशु मसीह स्वयं वचन है। तो इस मन फिराओ, समय पूरा हो चुका है, मन फिराओ। हमने अपने समय को बहुत सारे, बहुत अनर्थ बातों में, अनर्थ सोचों में, अनर्थ अनर्थ कामों में बिताए, लेकिन समय पूरा हो चुका है, हमें मन को फिराना है। और परमेश्वर कहता है कि मेरे बेटे, मेरे बेटियों, तुम लौट आओ मेरे पास, क्योंकि समय पूरा हो चुका है। हालेलुया। तो हमें मन को फिराना है और परमेश्वर के पास हमें लौट आना है, उचित रीत से, उचित मन से। हमारे हमारे जो दूषित जो मन रहता है, कुछ संसार में रहता है, कुछ अलग, कुछ परमेश्वर के पास रहता है, कुछ अलग तरीके से रहता है, लेकिन नहीं, समय पूरा हो चुका है। और परमेश्वर इस वचन के द्वारा हम सबसे बातें कर रहा है कि मन फिराओ, लौट आओ और पश्चाताप करो और सुसमाचार पर विश्वास करो। जैसे दाऊद राजा ने पाप किया और उन्होंने पश्चाताप किया, मन फिराया और फिर परमेश्वर के पास लौट आया और परमेश्वर ने उनको क्या किया, आशीष दिया और उनको हर एक बातों को बताया। तो उसी प्रकार प्रभु का ये वचन कहता है कि मन फिराओ और सुसमाचार पर विश्वास करो और लौट आओ, ताकि परमेश्वर के राज निकट आ गया है। हमें, हम जानते हैं कि हम परमेश्वर की सेवा कर रहे हैं और हम जानते हैं कि हम धर्मी हैं, लेकिन हमारा प्रभु का मन हमारे मन के ऊपर, हमारा प्रभु का आत्मा हमारे मन, हमारे विचार के ऊपर लगे रहता है और देखते रहता है कि कौन हमें पूरे मन से, पूरे दिल से ढूंढ रहा है। और परमेश्वर अपने खोजियों को हमेशा वो ढूंढते रहता है। हालेलुया। तो परमेश्वर का वचन ही हम सबसे बातें कर रहा है। समय पूरा हो चुका है। हमारा प्रभु यीशु मसीह बहुत जल्द आने वाला है हम सबको लेकर जाने के लिए। हालेलुया। तो हमें मन फिराना है और यहाँ पर हमें मन फिराना है और पश्चाताप करना है, क्योंकि जब द्वार बंद हो जाएगा तो वहां पर हमें समय नहीं मिलेगा पश्चाताप करने का, मन फिराने का। क्योंकि दाऊद राजा ने उपवास किया और उपवास के साथ पश्चाताप किया और मन को फिराया। उसी प्रकार परमेश्वर इस वचन के द्वारा हम सबसे बातें कर रहे हैं। हमें मन को फिराना है और हमें परमेश्वर के वचन पर विश्वास करना है और जितना हो सके हम उपवास के साथ, गिड़गिड़ाहट के साथ परमेश्वर के पास हमें आकर और पूरे रीत से, पूरे मन से, पूरे दिल से हमें परमेश्वर को पुकारना है और पश्चाताप करना है, क्योंकि परमेश्वर बहुत जल्द हम सबको लेने आ रहा है। हालेलुया। जिस तरह हम देखते हैं कि पतरस प्रेरितों दो के आठ में किस तरह परमेश्वर पतरस ने उनसे किस तरह बातें करता है वो लोगों से जो पतरस के पास आते हैं बुलाने के लिए। तो पतरस भी वहां पर यही बात बताता है कि अपने अपने पापों को क्षमा के लिए यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा ले लो तो तुम पवित्र आत्मा के दान पाओगे। हालेलुया। तो जहां जहां भी हम देखते हैं वहां मन फिराने का भी अवसर मिलता है। जिस तरह एस्तर ने एस्तर ने उपवास रखी और अपने जाति भाइयों के लिए, और उन्होंने परमेश्वर परमेश्वर के साथ तीन दिन रात उपवास में बैठी और अपने लोगों के लिए प्रार्थना की, गिड़गिड़ाई। और परमेश्वर ने क्या किया कि राजा को मन को बदला और राजा ने एस्तर की बातों को स्वीकार किया। और वहां पर जो एस्तर रानी थी, परमेश्वर ने एस्तर के बातों को राजा राजा ने स्वीकार किया और उन्होंने क्या किया, एस्तर ने उपवास में रखी और मन फिराई और अपने जाति भाइयों के लिए प्रार्थना रखी उपवास में, और परमेश्वर ने अपने उनकी जाति भाइयों को बचा लिया, यहूदियों को। हालेलुया। तो उन्होंने एस्तर को भी हम देखते हैं कि उन्होंने उपवास रखी और तीन दिन तीन रात के, और पूरे रीत से परमेश्वर से बातें की और परमेश्वर ने उनकी प्रार्थनाओं को सुना, उनकी उनके साथियों ने भी उपवास रखे, उसी प्रकार परमेश्वर इस वचन के द्वारा क्या बातें कर रहा है कि परमेश्वर का राज निकट आ गया है, मन फिराओ और सुसमाचार पर विश्वास कर लो, इसलिए मन फिराओ और लौट आओ कि तुम बचाए जाओ। हालेलुया। तो परमेश्वर इस वचन के द्वारा बातें कर रहा है कि हे मेरे बेटी, मेरे बेटियों, तुम लौट आओ। अब भी वो समय है कि तुम इधर उधर बातों से ये हम सोचते हैं कि हम परमेश्वर की सेवा कर रहे हैं, लेकिन हमारा परमेश्वर सब देखता है। हालेलुया। तो परमेश्वर इस वचन के द्वारा यही आवाज आज आवाज लगा रहा है कि उपवास के साथ, पश्चाताप के साथ मेरे पास लौट आओ, क्योंकि मैं तुझे चुना हूँ, मैं तुझे आशीष देने पर हूँ। हालेलुया। तो परमेश्वर की आवाज आज आवाज है कि मेरे बेटे, मेरे बेटियों, तू अपने दिल को कठोर मत करो, परमेश्वर की वचन सुनो तो पूरे रीत से अपने दिल को खोलो और मैं तेरे अंदर रहने पर हूँ। हालेलुया। क्योंकि उसका वचन कहता है कि तुम पवित्र आत्मा के मंदिर हो, मेरी आत्मा तुम्हें वास करता है। हालेलुया। हम पवित्र आत्मा के मंदिर है और प्रभु यीशु मसीह अपने शरीर से बहुत प्रेम करता है। हालेलुया। तो आज हमें मन फिराना है उपवास के साथ, क्योंकि यहाँ पर हमें मन फिराने का समय मिल, मिल रहा है, लेकिन वहां पर मन फिराने का समय नहीं मिलेगा जब द्वार बंद हो जाएगा। तो, तो यहाँ पर हमें मन फिराना है। हालेलुया। समय पूरा हो चुका है। परमेश्वर इस वचन के द्वारा हम सबको याद दिला रहा है। हालेलुया। तो हमें अपने मन को फिराना है और परमेश्वर के पास लौट आ रहा है, क्योंकि परमेश्वर की आत्मा ये आवाज लगा रही है कि मेरे बेटी, मेरे बेटे, तुम लौट आओ, इस संसार के भीड़ों से तुम लौट आओ मेरे पास, तुम मेरे पास लौट आओ, मैं तुझे जीवन, तेरे जीवन बचाने पर हूँ। हालेलुया। परमेश्वर आज बुला रहा है कि मेरे बेटे, मेरे बेटियों, तुम लौट आओ मेरे पास, मैं तुझे आशीष देने पर हूँ। हालेलुया। मैं तुझे छुड़ाने पर हूँ, मैं तुझे जिस हालात, जिस, जिस परेशानी में तुम पड़े हो, मैं उनसे तुझे निकालने पर हूँ। हालेलुया। तो परमेश्वर की आवा-, आज आवाज है कि मन फिराओ, मन फिराओ और लौट आओ, क्योंकि अ, परमेश्वर का राज निकट आ गया है। हालेलुया। तो हमें मन फिराना है और पश्चाताप करना है उपवास के साथ और गिड़गिड़ाहट के साथ। जब हम परमेश्वर के पास जाते हैं तो परमेश्वर क्या करता है, उसके वचन में लिखा है कि हे परमेश्वर, तू टूटे और पीसे हुए मन को कभी तुच्छ नहीं जानता है। हालेलुया। तो हमारा स्वर्गीय पिता जो है हमारे, आ, हमसे इतना प्रेम करता है, इतना प्रेम करता है अपने शरीर से प्रभु यीशु मसीह की, अपने बच्चों को नहीं सोचता है कि मेरे बेटी, मेरे बेटे तुम गलत रास्ते पर भटको। हालेलुया। वो हमेशा हमें बचाना चाहता है कि जैसे प्रभु साउल ने कलीसिया को सता रहा था, साउल ने जैसे वहां जा रहा था कलीसिया को बांध के लाने के लिए यरूशलेम में, तो प्रभु यीशु मसीह वहां पर प्रकट होता है और बोलता है कि हे साउल, हे साउल, तू मुझे क्यों सता रहा है? तो साउल बोलता है कि मैंने तुझे कब सताया? आ तो प्रभु यीशु मसीह वहां पर बोलता है कि तुम मेरे लोगों को क्यों सता रहा है? तो आप सोच सकते हैं कि प्रभु यीशु मसीह अपने शरीर से कितना प्रेम करता है। हालेलुया। और उसका शरीर हम हैं। हालेलुया। तो प्रभु यही आवाज लगा रहा है ये अंत के समय में कि हे मेरे बेटे, मेरे बेटियों, पश्चाताप करो और परमेश्वर के सुसमाचार पर विश्वास करो और लौट आओ मेरे पास। हालेलुया। परमेश्वर बुला रहा है इस वचन के द्वारा आज हम सबको। हालेलुया। परमेश्वर इस वचन के द्वारा आशीष दे सभी को। सबको जय मसीह की।